श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 2 अगस्त तिथि है श्रावण कृष्ण प्रतिपदा, मतलब एकम की, और इस बुधवार के दिन आप सावन के कौन से पांच विशेष उपाय कर सकते हैं और साथ ही कौन सी सामग्री का दान करने को गुरुजी ने कहा है, सभी जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हम इस सावन में क्या करें जिससे हमारे जीवन में दुख, तकलीफ, कष्ट और बीमारियां दूर हो जाएं। साथ ही गुरुजी ने जीवन में कोई बड़ी विपत्ति आके खड़ी हो जाए, समस्या पे समस्या आती चली जाए, कौन सा पुष्प है जो अर्पित करने से सारी समस्या का समाधान हो जाता है। साथ ही जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा है उन लोगों के लिए सावन में किया जाने वाला एक विशेष उपाय लेकर आए हैं। इसके अलावा गुरुजी ने बताया है कि जो शिवालय नदी के तट पे हो या फिर एकांतेश्वर में हो, नर्मदेश्वर शिवलिंग हो, उन सब का क्या-क्या महत्व है और उन पे हम क्या अर्पित करें जिससे हमें क्या फल मिले, तो ये सब हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। तो बढ़ते हैं पहले उपाय की ओर। पहले हम आपको बता देते हैं, गुरुजी ने 2 अगस्त को कलश का दान करने को कहा है। आप एक या एक से अधिक भी कलश दान कर सकते हैं। किसी ब्राह्मण जन को कलश का दान करें और कलश के अंदर कोई भी सामग्री रख के आप दान करें। कलश को खाली कभी नहीं दान करना चाहिए। उसके अंदर कुछ भी आप गेहूँ, चावल या कुछ भी अतिरिक्त सामान जो भी आप डाल सकते हैं उसके अंदर, या एक का सिक्का डाल दीजिए। ऐसे करके आपको कलश का दान करना है। सावन अधिक मास में किया जाने वाला ये विशेष दान है। अब बढ़ते हैं पहले उपाय की ओर। जिन लोगों को कहीं शरीर में गांठ हो गई है या फिर रजस्वला धर्म से जुड़ी हुई समस्या है या फिर गर्भाशय में गांठ हो गई हो, इसके लिए गुरुजी ने एक विशेष उपाय बताया था। वीरनी और आसिकनी का नाम लेते हुए शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाता है। पंडित जी के द्वारा, विद्वान के द्वारा श्रृंगार किया जाता है। तो ऐसे में आप अपने ही शहर के 12 मंदिरों में जाकर 12 शिवलिंग के दर्शन कर लें तो आपको 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन का फल प्राप्त हो जाता है। आप 12 ज्योतिर्लिंग बाहर नहीं जा पा रहे हैं, किसी भी कारणवश आप दर्शन नहीं कर पा सकते। इसके बाद थोड़ा सा जल जलाधारी से आ रहे जल को प्राप्त करना है और साथ ही आपको कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए आचमन करना है। ये विशेष उपाय है, ये आप कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले दूसरे उपाय की ओर। गुरुजी ने पिछले श्रावण शिव महापुराण कथा में ये उपाय बताया था, शिव दर्शन महा उपाय, जिसे आपको सावन के किसी भी सोमवार को या किसी भी दिन शाम के समय करना है, प्रदोष काल के समय। जब पूरी शिवलिंग का श्रृंगार हो जाता है, शाम के समय बाबा की झांकी लगती है, मतलब जो श्रृंगार होता है। सावन के महीने में जब शंकर भगवान की शिवलिंग का श्रृंगार किया जाता है, उसका दर्शन का अलग ही महत्व है। किसी कारणवश संभव नहीं हो पाता है कि हम अपने 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने हर एक शहर में जाएं, दर्शन करें, तो गुरुजी ने कहा है कि आप अपने शहर में जाकर 12 मंदिरों में जाकर 12 शिवलिंग के दर्शन कर लेते हैं तो आपको 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन का फल प्राप्त हो जाता है। तो ये विशेष उपाय आप आने वाले सावन सोमवार में जरूर करें या सावन के आप किसी भी दिन ये उपाय कर सकते हैं। जीवन से दुख, तकलीफ, कष्ट और बीमारियों को दूर होना तय है। बढ़ते हैं अगले तीसरे उपाय की ओर। आंकड़े का पुष्प दो प्रकार का होता है, एक तो सफ़ेद आंकड़े का पुष्प होता है और एक हल्का नीला मतलब पर्पल से कलर का पुष्प होता है। तो इस हल्के नीले कलर के आंकड़े के पुष्प को आपको लेना है, इसी से एक उपाय करना है। जो पर्पल कलर का पुष्प, नीले कलर का आंकड़े का पुष्प लेने वाले हैं वो खिला हुआ होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
आपके सामने बड़ी विपत्ति आकर खड़ी हो गई है, कुछ समझ नहीं आ रहा है, जीवन में बड़ी समस्या आ जाने पर आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको कभी भी किसी भी दिन इस हल्के नीले वाले आंकड़े के पुष्प को शिवालय में लेकर जाना है और इसे माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श कराना है। मतलब स्पर्श कराते हुए आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। बस आपको इतना कर देने से आपके ऊपर से बड़ी विपत्ति जो आ गई हो या आने वाली है, आपको लग रहा है कि कोई विपत्ति आने वाली है तो वो निकल जाती है, टल जाती है, विपत्ति फिर आप पर नहीं आती है। ये उपाय आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले चौथे उपाय की ओर। शीघ्र विवाह के लिए गुरुजी ने ये उपाय बताया था। सावन के महीने में ही ये विशेष उपाय किया जाता है और किसी भी दिन ये उपाय नहीं किया जाता है। आप सावन में कभी भी किसी भी दिन ये उपाय कर सकते हैं। आपको बस माता अशोक सुंदरी के स्थान पर लाल चंदन की तीन बिंदी लगा देना है। ये उपाय यदि परिवार का अन्य सदस्य करता है तो जिस लड़के या लड़की की शादी नहीं हो रही है उसका नाम और गोत्र बोलकर आप ये उपाय कर सकते हैं। इसके बाद उन तीनों बिंदी में से चंदन प्राप्त करके उस बालक या बालिका जिसका विवाह नहीं हो रही है, उम्र बढ़ता चला जा रहा है, उसके शयन कक्ष में जहां वो सोते हों उस पलंग के पास आपको एक बिंदी लगा देना है। बस इतना ही करना है। उसका विवाह तीन माह के अंदर निश्चित ही पक्का हो जाता है और उत्तम रिश्ते की प्राप्ति होती है। बढ़ते हैं अगले पांचवें उपाय की ओर। गुरुजी ने तीन शिवालय ऐसे बताए हैं जहाँ पर आपको महादेव को अगर हम पारिजात का पुष्प अर्पित कर देते हैं तो हमें मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। पहला, माँ नर्मदा से निकला कंकड़ रूपी शंकर अर्थात नर्मदेश्वर शिवलिंग, वहाँ पे यदि हम पारिजात का पुष्प अर्पित कर देते हैं, नर्मदेश्वर शिवलिंग पर पारिजात का पुष्प अपनी कामना करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र के साथ अर्पित कर देते हैं तो वो शीघ्र अतिशीघ्र मनोकामना पूर्ति निश्चित ही होती है। दूसरा होता है एकांतेश्वर महादेव, जो एकांत में हो, जहाँ पे कोई आता जाता ना हो, अनायास ही आपको एक शिवलिंग मिल जाता है जहाँ कोई ना हो, वहाँ पर यदि आप पारिजात का पुष्प अर्पित कर देते हैं तो आपको अदालत और कोर्ट केस में भी सफलता प्राप्त होती है। साथ ही यदि आसपास के जो वृक्ष लगे होते हैं, पांच वृक्ष की पांच पत्तियां आप कोई से भी वृक्ष की ले सकते हैं और वह एकांतेश्वर महादेव के ऊपर पांचों पत्तियां आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यं बोलते हुए अर्पित कर देते हैं भी ये मनवांछित फल प्रदान करने वाला होता है। और साथ ही यदि एकांतेश्वर शिवलिंग में आसपास हम थोड़ी सी भी साफ़ सफाई कर देते हैं, आसपास जो भी पत्ती है, फूल है, उसे हम हटा देते हैं, साफ़ कर देते हैं, उसका पुण्य भी हमें अनंत गुना होकर मिलता है। अगला है तीसरा, जो मंदिर शिवालय नदी के तट पर हो, कोई भी नदी हो उस तट पर अगर शिवलिंग मिलता है, या कोई कुंड हो उस तट पर शिवलिंग हो, कोई बावड़ी हो उस तट पर शिवलिंग मिलता है, या कुएं का तट हो, प्रकार जलाशय के आसपास जो भी शिवलिंग आपको मिलता है उस शिवलिंग पर यदि आप पारिजात का पुष्प अपनी कामना करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र के साथ अर्पित कर देते हैं तो आपको शीघ्र अतिशीघ्र मनवांछित फल प्रदान करता है। आज के वीडियो में यदि आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो यदि थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा।